हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप फिफ्टी क्वेश्चन में दोस्तों आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का पैंसठवां पार्ट दोस्तों, इससे पहले भी चौंसठ पार्ट बनाए जा चुके हैं दोस्तों, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ आपको डेली मिलने वाला दोस्तों पचास क्वेश्चन आपको मिलने वाला दोस्तों, इसलिए study read out चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा लीजिए दोस्तों। और ये क्वेश्चन दोस्तों बार बार एग्जाम के अंदर पूछे जा रहे हैं दोस्तों, तो सभी क्वेश्चन आपको रट भी लेना दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। क्वेश्चन है, माधोसागर बांध कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दौसा जिले में स्थित है माधोसागर बांध। नेक्स्ट है, पांचना बांध कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, करौली जिले में स्थित है पांचना बांध और ये मिट्टी से बना हुआ सबसे बड़ा बांध है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा बांध बनास नदी पर बना हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, बिसलपुर बांध बना हुआ है बनास नदी पर। नेक्स्ट है, मेजा बांध कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, भीलवाड़ा जिले में स्थित है मेजा बांध। नेक्स्ट है, गांधी सागर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चंबल नदी पर बनाया गया है गांधी सागर बांध को। नेक्स्ट है, जवाई बांध कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पाली जिले में स्थित है जवाई बांध। नेक्स्ट है, बांसवाड़ा स्थित बजाज सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, माही नदी पर स्थित है बजाज सागर बांध और ये बांसवाड़ा जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, ईसरदा बांध कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सवाई माधोपुर जिले में स्थित है ईसरदा बांध। नेक्स्ट है, किस जिले में नारायण सागर बांध स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, अलवर जिले में स्थित है नारायण सागर बांध। नेक्स्ट है, एशिया में चिनाई वाला सबसे बड़ा ऊंचा बांध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, जाखम बांध है, जो कि चिनाई वाला सबसे ऊंचा बांध है। नेक्स्ट है, किस बांध को मारवाड़ का अमृत सरोवर कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जवाई बांध को कहा जाता है मारवाड़ का अमृत सरोवर। नेक्स्ट है, राजस्थान की सबसे बड़ी पेयजल परियोजना कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, बीसलपुर परियोजना है, जो कि सबसे बड़ी पेयजल परियोजना है। नेक्स्ट है, राजस्थान का एकमात्र कंक्रीट से बना हुआ बांध कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, बीसलपुर बांध है, जो कि एकमात्र कंक्रीट से बना हुआ बांध है।
नेक्स्ट है, कौन सी बावड़ी आठवीं शताब्दी के मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चांद की बावड़ी है, जो कि आठवीं शताब्दी के मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, राजस्थान में सबसे बड़ा मिट्टी से बना बांध कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पांचना बांध है, जो कि करौली जिले में स्थित है और यह सबसे बड़ा मिट्टी से बना बांध है। नेक्स्ट है, किस बांध पर बनाए गए मेजा पार्क को ग्रीन माउंट के नाम से जाना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मेजा बांध पर बनाया गया है मेजा पार्क और इसे ग्रीन माउंट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, दूध बावड़ी कहाँ पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सिरोही जिले में स्थित है दुग्ध बावड़ी। नेक्स्ट है, अलनिया बांध कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, कोटा जिले में स्थित है अलनिया बांध। चेतनदास की बावड़ी कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, झुंझुनू जिले में स्थित है चेतनदास की बावड़ी। नेक्स्ट है, बांसवाड़ा स्थित बजाज सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से माही नदी पर स्थित है बजाज सागर बांध। नेक्स्ट है, विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक गुरु जम्बेश्वर से संबंधित मुख्य स्थान है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, मुकाम स्थान है, जो कि गुरु जम्बेश्वर से संबंधित है, जो कि विश्नोई संप्रदाय के गुरु है। नेक्स्ट है, जम्बोजी के अनुयायी किस रूप में जाने जाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, इन्हें विश्नोई तो मतलब बीस प्लस नौ मतलब उनतीस नियम दिए थे जाम्भोजी ने, जिनका जो पालन करते हैं उनको कहते हैं बीस प्लस नौ बोले तो विश्नोई। नेक्स्ट है, शाहपुरा में जिस संप्रदाय की पीठ स्थित है वह है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, रामानंदी संप्रदाय की पीठ स्थित है शाहपुरा में। नेक्स्ट है, पर्यावरण चेतना जैसे आधुनिक शब्दावली का महत्व बहुत पहले ही किस संत ने जान लिया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से जाम्भोजी ने जान लिया था पर्यावरण चेतना जैसे आधुनिक शब्दावली का महत्व। नेक्स्ट है, नाथद्वारा में किस संप्रदाय की प्रधान पीठ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से वल्लभ संप्रदाय की पीठ स्थित है नाथद्वारा में। नेक्स्ट है, नंगला पीठ किस संप्रदाय से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लालदासी संप्रदाय से संबंधित है नगला पीठ है। नेक्स्ट है, मध्यकालीन मेवात के प्रसिद्ध संत थे। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, लालदास जी थे मध्यकालीन मेवात के प्रसिद्ध संत। नेक्स्ट है, गुदड़ संप्रदाय की प्रधान पीठ कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the, Dantwada Bhilwara में स्थित है गुदड़ संप्रदाय की प्रधान पीठ। नेक्स्ट है, किस संप्रदाय का संबोधन श्री कृष्णम शरणम गमय है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, वल्लभ संप्रदाय का संबोधन है श्री कृष्णम शरणम गम है। नेक्स्ट है, मीराबाई के पिता कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the, Ratan Singh थे मीराबाई के पिता का नाम। नेक्स्ट है, संत पीपा जी की गुफा कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, टोडा में स्थित है संत पीपा जी की गुफा। नेक्स्ट है, निम्न में से दादूपंथी संत कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the, Rajjab जी है दादूपंथी संत। नेक्स्ट है, जहाँ पर दादू दयाल जी ने अपना अंतिम समय बिताया उस स्थान का क्या नाम है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से नारायणा स्थान है जहाँ पर दादू दयाल जी ने अपना अंतिम समय बिताया था। नेक्स्ट है, निम्बार्क संप्रदाय की प्रधान पीठ कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सलेमाबाद के अंदर स्थित है निम्बार्क संप्रदाय की प्रधान पीठ। नेक्स्ट है, यह सिद्धांत किसका है कि ईश्वर केवल मनुष्य सद्गुण को पहचानता है तथा उसकी जाति नहीं पूछता, आगामी दुनिया की कोई जाति नहीं होगी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ये दादू दयाल जी के कथन है कि ईश्वर केवल मनुष्य के सद्गुण को पहचानता है, वह उसकी जाति नहीं पूछता है और आगामी दुनिया में कोई जाति नहीं होगी। नेक्स्ट है, मुगल सम्राट अकबर द्वारा जिस संत को फतेहपुर सीकरी आमंत्रित किया था वह है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है दादू दयाल जी को आमंत्रित किया था फतेहपुर सीकरी सम्राट अकबर के द्वारा। नेक्स्ट है, नाथ संप्रदाय के केंद्रीय मठ की स्थापना किस स्थान पर हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है जोधपुर स्थान पर हुई थी नाथ संप्रदाय के केंद्रीय मठ की स्थापना।
नेक्स्ट है, जसनाती संप्रदाय की उत्पत्ति राजस्थान की किस रियासत में हुई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बीकानेर रियासत में हुई थी जसनाती संप्रदाय की उत्पत्ति। नेक्स्ट है, भक्ति आंदोलन को राजस्थान में फैलाने वाले संत का क्या नाम है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दादू दयाल जी है भक्ति आंदोलन को राजस्थान में फैलाने वाले संत। नेक्स्ट है, संत पीपा के अनुसार मोक्ष का साधन है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भक्ति है मोक्ष का साधन संत पीपा के अनुसार। नेक्स्ट है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके साथ भारत आया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मोहम्मद गौरी के साथ में भारत आए थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। नेक्स्ट है, बीबी जरीना का कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से धौलपुर में स्थित है बीबी जरीना का मकबरा। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज चौहान तृतीय के समकालीन कौन सा सूफी संत था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती था पृथ्वीराज चौहान तृतीय के समकालीन सूफी संत। नेक्स्ट है, मर्दान शाह पीर की दरगाह कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से करौली में स्थित है मर्दान शाह पीर की दरगाह। नेक्स्ट है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में किस महीने उर्स लगता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, रजब के महीने में उर्स का मेला आयोजित होता है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह जो कि अजमेर जिले में स्थित है वहाँ पर। नेक्स्ट है, बूरे खां की मज़ार कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जोधपुर जिले में स्थित है बूरे खां की मज़ार। नेक्स्ट है, भीलवाड़ा का गौरी परिवार किस उर्स का उद्घाटन करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के उर्स का उद्घाटन करता है भीलवाड़ा का गौरी परिवार। नेक्स्ट है, अकबर की मस्जिद कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से आमेर में स्थित है अकबर की मस्जिद। नेक्स्ट है, अढ़ाई दिन के झोपड़े से पहले वहाँ पर क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, वहाँ पर संस्कृत पाठशाला थी अढ़ाई दिन के झोपड़े की जगह है। नेक्स्ट है, गुरुद्वारा बुड्ढा जोहड़ कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the Shri Ganganagar जिले में स्थित है गुरुद्वारा बुड्ढा जोहड़, जो कि सिख धर्म का पवित्र स्थान है।